aicourse के इस वीडियो में आज हम बात करेंगे generative AI के बारे में। क्या होता है generative AI, क्या यूज होता है इसका, किस तरीके से इसको आप प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट कर सकते हैं, इसके टूल्स के बारे में भी जानेंगे। तो दोस्तों आज ये वीडियो आपको generative AI का कॉन्सेप्ट, इसके बारे में पूरी क्लैरिटी देने वाला है। तो इसलिए अगर आपको नहीं पता कि generative AI Kya Hai, किस तरीके से इसका यूज है, कैसे इसकी ग्रोथ हो रही है, कैसे इन फ्यूचर में इसका यूज हम इस्तेमाल करके पैसा बना सकते हैं, बिजनेस बढ़ा सकते हैं, तो वो सब आज आपको क्लियर हो जाएगा। तो इसलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। साथ के साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्लीज दबाइए ताकि एक भी इंपॉर्टेंट वीडियो या कोर्स आपसे मिस ना हो। एक इंपॉर्टेंट अपडेट, अगर आप अपने बिजनेस को डिजिटली लेकर जाना चाहते हैं, ऑनलाइन ग्रो करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमारी प्रोफेशनल Digital Marketing Services ले सकते हैं और अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। साथ के साथ अगर आप live hybrid advance digital marketing सीखना चाहते हैं with artificial intelligence and prompt engineering, तो उसके लिए भी आप हमें इन दिए हुए नंबरों पे Call कर सकते हैं या WhatsApp कर सकते हैं। हमारे मैनेजर्स आपको प्रॉपरली गाइड करेंगे। तो आप सर्विसेज लें या Training लें, उसके लिए आपको कांटेक्ट करना होगा इस दिए हुए नंबर पे Call या WhatsApp. तो आइए चलते हैं और अच्छे से सीखते हैं।
गाइस, पिछले वीडियो में हमने different different types of AI और different different types of artificial intelligence technology के बारे में हमने बात किया, जहां पे हमने generative AI के बारे में भी बताया और आपको एक आइडिया दिया कि generative AI आपको किस हद तक हेल्प कर सकता है या कितनी हेल्प कर सकता है, राइट। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम generative AI को थोड़ा डीपली जानेंगे, क्या क्या कहां कहां पे ये हमें मदद कर सकता है, किस तरीके से ये मदद कर सकता है, उस चीज को जानेंगे, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं generative AI को। सबसे पहले गाइस एक सिंपल सी डेफिनेशन के साथ समझ लेते हैं कि generative AI असल में है क्या। So guys basically generative AI या फिर जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है वो एक सिस्टम होता है, इंटेलिजेंस सिस्टम होता है, कंप्यूटर कोड होता है, कंप्यूटर प्रोग्राम होता है, जो आपके रिक्वायरमेंट्स को समझकर आपको डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आपको रिस्पॉन्स देता है। वो रिस्पॉन्स हो सकता है टेक्स्ट बेस्ड, वो रिस्पॉन्स हो सकता है design based, audio based, video based, जिस भी सेक्टर में वो टूल बनाया गया या जिस भी चीज़ को ध्यान में रख के वो टूल बनाया गया है, राइट। अब यहाँ पे जैसा कि मैंने मेंशन किया था किस किस चीज़ में रिस्पॉन्स देता है, टेक्स्ट, इमेजेस, ग्राफिक्स और इमेजेस एक ही बात है, वीडियोस एंड ऑडियोस, इन सारी चीज़ों के बेसिस पे या फिर बोल सकते हैं इन सारे फॉर्मेट्स के अंदर वो जो आपको जवाब दे सकता है, ठीक है। आप जब उससे रिक्वायरमेंट डालेंगे, मतलब आप जब भी उससे कुछ करवाना चाहेंगे या जब भी आप, आपकी कोई रिक्वायरमेंट होगी, आप टेक्स्ट बेस पे आप उसे बोल सकते हैं या फिर कई बार आप ऑडियो के बेसिस पे भी बोल सकते हैं, देन वो आपकी रिक्वायरमेंट को समझकर इवेल्युएट करके और फिर वो आपको एक क्रिएटिव एंड रियलिस्टिक जो डेटा है या फिर रिस्पॉन्स है वो निकाल के देता है। ठीक है, आई होप आपको आइडिया लगा होगा कि generative AI असल में होती क्या है। ठीक है, और अब आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि generative AI किस किस तरीके से हमारी हेल्प कर सकता है। सबसे पहले टेक्स्ट जनरेशन में हमारी मदद करता है generative AI. वो कैसे मदद करता है? जहां पे आपको जब टेक्स्ट रिलेटेड कोई रिक्वायरमेंट होती है, लेट्स से आपको कोई मेल लिखना हो, लेट्स से आपको कोई कंटेंट लिखना हो, आपको कोई ब्लॉग लिखना हो, आपको कोई एस्से लिखना हो, तो ये आपकी रिक्वायरमेंट हो गई। अब आपको उस रिक्वायरमेंट को डिस्क्राइब करना है हमारे टेक्स्ट जनरेशन टूल में, जैसे कि कोई चैट जीपीटी होता है, बार्ड होता है, गूगल की तरफ से आता है बार्ड, देन परप्लेक्सिटी होता है, काफ़ी पॉपुलर टूल है, एआई टूल, जिसमें आप अपनी रिक्वायरमेंट डालते हैं और सामने से रिस्पॉन्स आता है, जो भी आपने रिक्वायरमेंट डाला उसका आंसर। ठीक है, अगर आपको कोई एसे चाहिए होगा, अगर आपको कोई ब्लॉग चाहिए होगा, तो वो पूरा ब्लॉग आपको बनाकर देगा, वेल रिसर्च्ड एंड बोल सकते हैं विद हाई क्वालिटी, राइट। अब ये जो टेक्नोलॉजी यूज करता है वो जीटीपी जैसी टेक्नोलॉजी यूज करता है, जिसे हम generative pre trained transformer transformer भी कहते हैं। तो ये जीटीपी जैसी जो टेक्नोलॉजी होती है वो प्री ट्रेंड होती है और इनके पास एक सेट अमाउंट ऑफ डेटा होता है। जैसे अगर मैं चैट जीपीटी की बात करूं, जो one of the most popular tool है इंडस्ट्री के अंदर, ठीक है, अगर उसके फ्री वर्जन की बात की जाए तो उसके पास एक सेट अमाउंट ऑफ टाइम का डेटा है जो कि है 2021, सितंबर 2021 तक का उसके पास डेटा है। उसके बाद का उसके पास डेटा भी नहीं है, उसके पास इंटरनेट का भी एक्सेस नहीं है। तो उसी डेटा के बेसिस पे वो हजारों लाखों लोगों की वो मदद कर रहा है। समझ सकते हैं आप, अगर आप उस टूल के पास इंटरनेट एक्सेस आ जाए तो वो और कितनी सटीक या फिर कितना एक्यूरेट और आंसर दे सकता है, राइट। बट स्टिल वो अपने इंटेलिजेंस के हिसाब से आपको समझा भी देगा कि अगर ये डेटा जो है 2023 में मिलना चाहिए तो वो आपको बता देगा कि मेरे पास 21 तक का ही डेटा है, तो इस डेटा को मैं प्रोवाइड नहीं करा सकता, या फिर अगर मैं प्रोवाइड करा भी दूं तो एक्यूरेट नहीं होगा। तो इसी चीज़ को इंटेलिजेंस कहा जाता है, ठीक है। इसकी जगह अगर ह्यूमन भी होता तो वो भी कुछ ऐसा ही बोलता, राइट। तो ये होता है टेक्स्ट जनरेशन टूल्स। मैं ज़्यादा डीपली या फिर ज़्यादा कंफ्यूज करने की नहीं कोशिश करूंगा आपको इधर उधर बातें घुमा के। नेक्स्ट चीज़ पे हम बात करते हैं जो कि image generation. Yes guys, generative AI के अंदर इमेज जनरेशन भी आता है, मैंने पहले ही आपको बोल दिया। अब इमेज जनरेशन के अंदर क्या होता है, सेम चीज, आप अपनी रिक्वायरमेंट बताते हैं उस टूल को, उस सॉफ्टवेयर को, एप्लीकेशन को, जैसी ही आपकी कोई जो जिस भी टाइप की आपकी रिक्वायरमेंट होगी उस रिक्वायरमेंट के बेसिस पे आपको फिर वो रिस्पॉन्स देता है इमेज के फॉर्म में, आर्ट के फॉर्म में, राइट। यहाँ पे कुछ टूल्स जो पॉपुलर टूल्स है जैसे कि मिड जर्नी या फिर डाली, ठीक है, तो ये पॉपुलर टूल्स है। डाली जो है ओपन एआई की तरफ से आता है, ओपन एआई जो चैट जीपीटी की पेरेंट कंपनी है, राइट। तो ये जो फेमस दो कंपनीज है, इसके अलावा भी कई हज़ारों कंपनीज आजकल बन चुकी है एआई के ऊपर, और हर जिस भी चीज़ के ऊपर आप जानना चाहेंगे जो रिपीटेटिव टास्क होते हैं, कोई भी रिपीटेटिव टास्क के ऊपर अगर आप सर्च करेंगे तो कोई ना कोई एआई टूल जरूर मिल जाएगा। बट इस कोर्स के अंदर हमने उन्हीं टूल्स को मेंशन किया है जो आपके लिए यूजफुल है, आपकी आपकी इफिशियंसी बढ़ा सकते हैं और आपको हंड्रेड एक्स तक का बोल सकते हैं, hundred up to hundred X तक का आपको इफिशियंट कर सकते हैं, राइट। तो ये था कुछ इमेज जनरेशन। अब यहाँ पे थोड़ा सा और डीपली घुसेंगे तो यहाँ पे यहाँ पे लिखा हुआ है, मैंने एक टर्म मेंशन करा हुआ है, generative adversarial network are a popular technique of generating images. तो ये जो नेटवर्क है जनरेटिव एडवर्सल नेटवर्क, इसी टेक्निक, इसी नेटवर्क के बेसिस पे जो इमेज को जनरेट किया जाता है, ठीक है। पिछले वाले में जीटीपी जैसा मैंने एक एग्जांपल दिया था, जनरेटिव प्री ट्रेन ट्रांसफॉर्मर, तो ये जो पीछे सॉफ्टवेयर के पीछे का जो असली लॉजिक है वो यही चीज है, जीटीपी एंड यहाँ पे सेकेंड वाली चीज में जीएएन्स या फिर generative adversarial networks, right. Third है हमारा वो है ऑडियो जनरेशन। यस गाइस, आप ऑडियो जनरेशन भी कर सकते हैं, इमेजेस और टेक्स्ट तक तो ठीक था, बट स्टिल आप एआई जो है इतना आगे बढ़ चुका है, अब आप इसमें ऑडियो जनरेशन भी कर सकते हैं। ऑडियो जनरेशन के भी कई पॉपुलर टूल्स है, जैसे कि मैंने यहाँ पे एक ही मेंशन करा है, ज्यूक बॉक्स, जो कि अगेन ओपन एआई की तरफ से आता है। और जो ये टूल्स जो है वो कंटेंट निकाल के देते हैं, वो आप वॉइस असिस्टेंट के अंदर यूज कर सकते हैं, म्यूजिक कंपोजिशन के अंदर यूज कर सकते हैं, इवन यहाँ पे लिखा हुआ है and even generating speech for people without speech with speech disabilities, right. तो जो बोल नहीं सकते उनके लिए भी इस टूल को या इस एआई टूल को यूज किया जाता है। हाँ, हालांकि धीरे धीरे इस टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट हो रहा है। ऑब्वियसली कोई पर्सन जो बोल नहीं सकता वो लैपटॉप तो लेके नहीं घूमेगा ना साथ में, तो ऑब्वियसली चीज़ों के साथ एडवांसमेंट हो रही है, फ़ोन आ रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट गैजेट्स आ रहे हैं जिसके अंदर ये जो एप्लीकेशंस है, ये सॉफ्टवेयर्स है, इनबिल्ट किए जा रहे हैं, ठीक है। So future is very interesting. Next हम बात करते हैं ऑडियो जनरेशन, हमने समझ लिया, वीडियो जनरेशन भी आपको करके दे सकता है। यहाँ पे आपने डीप फेक वीडियोस के बारे में सुना होगा। डीप फेक यानी कि किसी के चेहरे पे, नॉट किसी के चेहरे, किसी की बॉडी पे और किसी का चेहरा लगा दिया जाता है, डिफरेंट डिफरेंट स्पेशल इफेक्ट्स लगा दिए जाते हैं, या फिर वीडियो एडिटिंग ऑटोमेटिकली की जाती है, या फिर बोल सकते हो आप most of the video editing का जो पार्ट होता है, ऑटोमेटिक जो कट्स लगाने होते हैं, स्प्लिट्स करना होता है वीडियो को, वो एआई खुद कर पाता है। वो कैसे कर पाता है? ऑब्वियसली एआई की मदद से। यहाँ पे मैंने अगेन कुछ टूल्स मेंशन करे हुए हैं, जैसे कि Synthesia, Pictory, Pictory dot I O, that V dot I O. इसके अलावा आप एक मोबाइल एप्लीकेशन है कैपकट, उसके अंदर भी कई एआई फीचर्स मिल जाते हैं। तो इस ऐसे कई एआई टूल्स आ गए मार्केट में जो आपको डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स पे मदद कर सकते हैं, right. Just the thing is आपको फाइंड आउट करना है कौन सा टूल आपके लिए हेल्पफुल है और आप उसे रेगुलर बेसिस पे यूज कर सकते हैं।
राइट। देन वीडियो जनरेशन के बाद ये सब चीज तो हमने ऑलरेडी बता रखी है, video generation, audio generation, text and images, लेकिन इसके अलावा और क्या कर सकता है हमारा generative AI? इसके अलावा गेमिंग एंड सिमुलेशन के अंदर भी हमारा generative AI है, जहाँ पे जो generative AI है डिफरेंट इन्वायरमेंट क्रिएट कर सकता है, राइट। अब आप समझ पा रहे हैं, जैसे कि हमने बचपन में खेला था जीटीए, या not GTA, it was, yes it was GTA Vice City, हम बचपन में खेला करते थे, राइट। तो हमें याद था कि वो जो सिटी था, जो वाइस सिटी जो शहर था, वो कितना बड़ा था, राइट। बट अगर ऐसी टेक्नोलॉजी अगर गेम्स के अंदर आ जाए तो आगे की इन्वायरमेंट, इसका मतलब जो आगे का एरिया है, मतलब जैसा कि मैं एग्जांपल आपको दे रहा हूँ, वाइस सिटी जो शहर था, हमने इतना खेल लिया था उस गेम को कि हम कोने-कोने वहाँ के शहर के चप्पे-चप्पे से हम वाकिफ हो गए थे, राइट। तो हम कहीं ना कहीं वहाँ पे टाइम के साथ थोड़ा बोर हो गए, बट AI जैसी चीज़ अगर उसके साथ इनबिल्ड कर दी जाए तो वो नए इन्वायरमेंट क्रिएट कर सकता है, वहाँ पे नए एरियाज को ला सकता है, नई बिल्डिंग्स ऐड कर सकता है खुद ही से, नए मैप्स बना सकता है, नए सिनेरियोज क्रिएट कर सकता है, नए कैरेक्टर्स, गाड़ियाँ, शहर, पीपल, लोग, सारे चीज़ वो नए जनरेट कर सकता है, राइट। तो इससे क्या होगा, हमारा हर बार एक्सपीरियंस नया होगा, हमारे लिए हर बार जो शहर है वो नया होगा और कभी हम बोर नहीं होंगे, राइट। तो इस तरीके से जो गेमिंग इंडस्ट्री के अंदर है, सिमुलेशन इंडस्ट्री के अंदर भी है, जो AI रिवॉल्यूशन लेके आ रहा है। आई होप आपको आइडिया लग रहा होगा और जो भी मैं चीज़ बता रहा हूँ आप उससे कनेक्ट कर पा रहे होंगे, राइट। इसके अलावा drug discovery, yes guys, generative AI जो है ड्रग डिस्कवरी के अंदर भी हेल्प कर रहा है। ड्रग डिस्कवरी कैसे? वो बीमारियों को समझकर, देन उनके जो डिफरेंट डिफरेंट सिम्टम्स है, उनके डिफरेंट डिफरेंट जो जो बीमारियां हैं, उनकी दवाइयों के जो डिफरेंट डिफरेंट आर्किटेक्चर्स है, फॉर्मूलाज है, उनको समझकर वो नए फॉर्मूलाज क्रिएट कर पा रहा है, राइट। और ह्यूमन ब्रेन के लिए करना ये थोड़ा टाइम टेकिंग हो जाता है, नॉट थोड़ा, बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग हो जाता है और ज़्यादा हेक्टिक भी हो जाता है और गलतियां होने के चांसेस, इनएक्यूरेसी के चांसेस भी काफ़ी बढ़ जाते हैं, जो कि AI की मदद से काफ़ी कम हो पा रहा है, राइट। तो ये है generative AI की power. It is not like कि सिर्फ इमेज और आपको वो टेक्स्ट निकाल के दे दे रहा है। देन डिजाइन एंड आर्ट तो मैंने ऑलरेडी मेंशन किया ही है, जैसे कि यहाँ पे मैंने टूल्स कुछ मेंशन भी किए हुए हैं, फिग्मा ए, फिग्मा AI या फिर एडोबी एक्सप्रेस, तो इनके अंदर डिजाइन और आर्ट के अंदर भी कंट्रीब्यूट कर रहा है। इवन आपने अभी कुछ दिनों पहले एक ट्रेंड आया था एनएफटीज का, जिसके अंदर लोग डिफरेंट डिफरेंट इमेजेस बना के, डिफरेंट डिफरेंट ग्राफिक्स बना के उसको सेल कर रहे हैं, इवन मिलियंस ऑफ डॉलर के अंदर सेल कर रहे हैं, राइट। और कई लोगों ने वो सिर्फ इन टूल्स की मदद से, AI टूल्स की मदद से, ये फिग्मा, एडोबी एक्सप्रेस और ऐसे ऐसे कई टूल्स को यूज करके डिफरेंट डिफरेंट कार्टून्स बनाए, डिफरेंट डिफरेंट एनिमेशंस बनाए, छोटे छोटे क्रिएटिव्स बनाए और उसको हजारों डॉलर के अंदर, लाखों डॉलर के अंदर सेल कर दिया। So this is what the potential of AI guys. And वो तो चलो खैर वो तो ट्रेंड था सिर्फ जो थोड़ा निकल गया, अब उस चीज़ का जो क्रेज है वो थोड़ा अब कम हो गया। अब आपको एन एफ टीज कम सुनने को मिलते होंगे। अगर आपको एन एफ टी नहीं पता तो आप जाके सर्च कर सकते हैं नॉन फंजेबल टोकन्स या फिर N I N, N F T. YouTube पे जाके भी आप सर्च मारेंगे तो आपको आइडिया लग जाएगा कि मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ, राइट। तो इन सारी तरीकों से आपका जो है generative AI मदद कर सकता है। आई होप आपको एक आइडिया लगा होगा generative AI का पोटेंशियल। और मैंने ऑलरेडी आपको types of AI, then AI के क्या-क्या पोटेंशियल है, AI किस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट इंडस्ट्रीज के अंदर मदद कर रहा है, वो सारी चीज़ें समझाई दी है। उसके एक एस्पेक्ट को हम जो AI as a whole industry या फिर AI as a whole thing, उसमें से हम छोटा सा एक हिस्से के बारे में बात करने वाले हैं और सीखने वाले हैं उस, उनसे हम किस तरीके से अपनी इफिशियंसी बढ़ा सकते हैं, किस तरीके से हम अपने आप को टेन एक्स या फिर हंड्रेड एक्स ज़्यादा, अ, केपेबल बना सकते हैं, राइट। और वो है generative AI. तो चलिए इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, अगर आपकी कोई क्यूरीज भी है वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, उनके ऊपर भी हम वीडियोस और कोर्सेज लेकर आएंगे। दोस्तों अगर आप अपने बिजनेस के लिए डिजिटल मार्केटिंग की प्रोफेशनल सर्विसेज चाहते हैं या आप डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी के अंदर लाइव Training चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट marketingfundas डॉट कॉम पर जा सकते हैं या हमारे दिए हुए नंबरों पे Call कर सकते हैं, WhatsApp कर सकते हैं। साथ के साथ डिस्क्रिप्शन में मैं महाबंडल कोर्स का लिंक दे रहा हूं जिसमें पचास साठ से भी ज्यादा हाई पेइंग स्किल्स हैं। तो दोस्तों जैसे भी आपको सीखना है, जो भी आपको सर्विसेज लेनी है, तुरंत Call करें या WhatsApp करें। Thank you for watching Marketing Fundas.